असल में किस प्रकार का स्थिति चल रहा है, पैराडॉक्स और मिथ्याभास क्या है, हमने उस सदन में बताया। पैराडॉक्स और मिथ्याभास की अगर बात की जाए तो एक स्टूडेंट जो है टीचर से पूछा, सर पैराडॉक्स यानी मिथ्याभास का अर्थ क्या है? टीचर ने कहा, महोदय इसके लिए एक उदाहरण प्रस्तुत करता हूं। मान लो कि दो व्यक्ति मेरे पास आते हैं, एक बिल्कुल साफ सुथरा है और दूसरा गंदा होता है।
Tejashwi Yadav अचानक से पैराडॉक्स की कहानी सुना ले <clears throat> cut. Tejashwi Yadav अचानक से पैराडॉक्स की कहानी सुनाने लगे सदन में। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. जहां एक तरफ बिहार विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ लगातार विपक्षी पार्टी और महागठबंधन की सरकार एक दूसरे पर हमला कर रही है। जहां एक तरफ विपक्षी पार्टी लगातार महागठबंधन की सरकार पे कटाक्ष कर रही है तो वहीं उसके जवाब को देते हुए bihar के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav ने एक संवाद किया है। संवाद में उन्होंने कहा है कि आप जहां Tejashwi Yadav पैराडॉक्स की कहानी सुनाते हैं, दरअसल Tejashwi Yadav पैराडॉक्स का संवाद करते हुए बताते हैं कि जहां एक तरफ शिक्षक रहते हैं तो दूसरी तरफ स्टूडेंट रहता है। शिक्षक जो है वो स्टूडेंट से एक सवाल करते हैं कि मान लो एक तरफ अच्छा और साफ आदमी है और दूसरी तरफ गंदा आदमी है, तो इसमें से कौन नहाएगा, कौन स्नान करेगा। इसको लेकर स्टूडेंट जवाब देता है कि सर जो गंदा आदमी है वो नहाएगा। लेकिन शिक्षक इस पर वापस से जवाब देते हैं कि नहीं, वो नहीं नहाएगा। वो इसलिए नहीं नहाएगा क्योंकि उसे नहाने की आदत नहीं है। नहाएगा वही जो साफ सुथरा है। क्या कुछ Tejashwi Yadav पूरे संवाद में कह रहे हैं और क्या पैराडॉक्स की वो कहानी सुना रहे हैं, पहला पूरी इनकी कहानी को सुनिए, इनके संवाद को सुनिए।
असल में किस प्रकार का स्थिति चल रहा है, पैराडॉक्स और मिथ्याभास क्या है, हमने उस सदन में बताया। पैराडॉक्स और मिथ्याभास की अगर बात की जाए तो एक स्टूडेंट जो है टीचर से पूछा, सर पैराडॉक्स यानी मिथ्याभास का अर्थ क्या है? टीचर ने कहा, महोदय इसके लिए एक उदाहरण प्रस्तुत करता हूं। मान लो कि दो व्यक्ति मेरे पास आते हैं, एक बिल्कुल साफ सुथरा है और दूसरा गंदा होता है। मैं उन दोनों को मशवरा देता हूं कि वे नहाकर साफ सुथरा हो जाएं। अब तुम लोग बताओ कि उनमें से कौन नहाएगा? स्टूडेंट ने कहा जो गंदा है वो नहाएगा। टीचर ने कहा नहीं, बल्कि साफ व्यक्ति ऐसा करेगा क्योंकि उसे आदत है नहाने की, जबकि गंदा, गंदे को सफाई की महत्व मालूम ही नहीं। अब बताओ कौन नहाएगा? तो टीचर, स्टूडेंट ने कहा कि साफ व्यक्ति नहाएगा। तो टीचर ने कहा नहीं, बल्कि गंदा व्यक्ति नहाएगा क्योंकि उसे सफाई की जरूरत है। बस अब बताओ कौन नहाएगा? तो स्टूडेंट ने कहा जो गंदा है वो नहाएगा। टीचर ने कहा नहीं, बल्कि दोनों नहाएंगे क्योंकि साफ व्यक्ति को नहाने की आदत है जबकि गंदे को नहाने की जरूरत है। अब बताओ कौन नहाएगा? तो स्टूडेंट कहता है दोनों नहाएंगे। टीचर ने कहा गलत, नहीं कोई नहीं नहाएगा क्योंकि गंदे को नहाने की आदत नहीं है जबकि साफ को नहाने की जरूरत क्या है। अब बताओ कौन नहाएगा? तो स्टूडेंट कहता है कोई नहीं। फिर स्टूडेंट ने फिर कहा सर आप हर बार अलग जवाब देते हैं, सर आप हर बार अलग जवाब देते हैं और हर बार सही लगता है, जवाब कैसे मालूम पता चलेगा? स्टूडेंट पूछता है। टीचर ने कहा बस पैराडॉक्स यही तो है, आजकल महत्वपूर्ण ये नहीं कि वास्तविकता क्या है, महत्वपूर्ण ये है, ये हो गया है कि आपने जितना सुना जितना देखा उससे कम समझा और उसे ही सच मान लिया। तो महोदय, जो देश की हालत है, जो विरोधाभास मिथ्याभास इन भाजपा के लोगों ने फैला रखा है पूरे मुल्क में, उदाहरण के रूप में हम बताना चाहेंगे, जिनके पास रोजगार नहीं वो हिंदू बनकर के खुश है, जिनके पास काम नहीं वो पांच किलो राशन पाकर खुश है, जिनके पास नौकरी पढ़ाई दवाई कमाई नहीं वो BJP शासन में बस जिंदा होकर के खुश है। मिथ्याभास ये है कि पंद्रह परसेंट का डर पचासी परसेंट पे दिखाया जाता है और हिंदुओं को पंद्रह का दिखाई रहे, लेकिन सबसे अधिक बेरोजगार जो है वो हिंदू ही तो हैं। लेकिन असल मुद्दों पे ये महोदय चर्चा जो है एकदम नहीं करेंगे। ये मुद्दों से भटकाने के लिए समाज में जो है पूरी तरीके से भ्रम बांटने का काम करेंगे महोदय। लोगों को लड़ाना, समाज में जहर घोलना, समाज को तोड़ना, सच से लोगों को वंचित रखना, दूर रखना। और आजकल यही हो रहा है बहुत। तमिलनाडु में क्या घटना हुई? कोई घटना ही नहीं हुई थी।
कोई घटना नहीं, उस पर एक्शन रिएक्शन क्या क्या, जांच कमेटी सब हो गया। और वहां के माननीय नेता विरोधी दल ने कहा था गलत साबित होगा तो हम माफी मांगेंगे, अब तक वो माफी नहीं मांगे। अब इधर का बात इधर फंसे तो उधर की बात शुरू कर देते ये लोग। इनका यही असली चरित्र है। ये भाजपाइयों के पास ना कोई चाल है, ना कोई चरित्र है, ना कोई नेतृत्व है, ना कोई नेता है। यही असलियत है महोदय। तो इसलिए बचपन में एक फिल्म हम
देखा आपने Tejashwi Yadav ने क्या कुछ कहा। वहीं आपको बताते चले कि Tejashwi Yadav लगातार विपक्षी पार्टी जो उनके साथ में खड़ी है उसको लेकर वो बयान दे रहे हैं। जहां एक तरफ वो गाना गाकर ये बयान दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ पैराडॉक की संवाद सुनाकर वो BJP पर लगातार हमला कर रहे हैं। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें news4nation।